Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो भी इग्नू के स्टूडेंट्स अपने टर्म एंड एग्जाम के लिए असाइनमेंट बना करके रेडी कर चुके हैं और जिनको अपने असाइनमेंट सबमिशन करने हैं, तो असाइनमेंट सबमिशन आप तब करें तो एक इंपॉर्टेंट चीज का जरूर ध्यान रखें, वो है असाइनमेंट सबमिशन की रिसिप्ट। आपको मैं आज की इस वीडियो में असाइनमेंट सबमिशन रिसिप्ट आपको कैसे फिल करनी है, क्या-क्या उसमें फिल करना जरूरी है, इग्नू के साइन कहाँ से लेने हैं, इसके अलावा आपको उस रिसिप्ट को आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और रिसिप्ट नहीं मिल रही है तो कैसे आपको रिसिप्ट प्राप्त करनी है, कंप्लीट डिटेल्स कवर करूंगा। वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आप देख रहे हैं ये है assignment IGNOU assignment remittance cum acknowledgement form कह सकते हैं। इसमें आपको अपनी, इसे आप असाइनमेंट सबमिशन रिसिप्ट भी शॉर्ट में कह सकते हैं। तो ये आपको जब भी आप इग्नू के असाइनमेंट जमा करते हैं तो इसे जरूर आप अपने आप से फिल कर लें, इसका प्रिंट आउट निकाल के फिल कर लें। फिल करने के बाद फिल क्या करना है आपको, सबसे पहले कॉलम में आपका एनरोलमेंट नंबर आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरे कॉलम में आपका नेम आएगा, तीसरे में आपका प्रोग्राम कोड आएगा। फॉर एग्जाम्पल आप बीएजी के स्टूडेंट हैं तो बीएजी लिखेंगे, एमए इंग्लिश के हैं तो एमईजी लिखेंगे। इस तरह आपका जो प्रोग्राम कोड है, इसमें आपका कोर्स कोड लिखना है कि कोर्स कोड की जरूरत नहीं है क्योंकि कोर्स कोड आप यहाँ पे भी लिखेंगे। असाइनमेंट कोड जो लिखा है यहाँ पे आपको कोर्स कोड लिखने हैं, इसलिए यहाँ पे आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, इसमें डैश भी लगा सकते हैं। स्टडी सेंटर कोड आपको लिखना जरूरी है। स्टडी सेंटर कोड में आप लिखेंगे डायरेक्टली जो भी आपका स्टडी सेंटर कोड है वो। रीजनल सेंटर कोड, जिस प्रोग्राम में आपका मीडियम आपने सेलेक्ट किया वो मीडियम लिखेंगे। ईमेल आईडी लिखेंगे अपनी, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे लिखेंगे। लेकिन ये सब चीज़ें लिखने के बाद आपको यहाँ पे सभी कोर्स कोड यानी कि असाइनमेंट कोड फिलअप करने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप बीएजी के स्टूडेंट हैं तो B E V I one eight one यहाँ लिखेंगे, पहला जो सब्जेक्ट है। इस तरह आपके जितने असाइनमेंट है वो बारी बारी से यहाँ लिख देंगे सीरियल नंबर वाइज। और जितने आपके असाइनमेंट है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके आठ है तो आठ तक लिख दिए, उसके बाद बचे हुए स्थान को आप खाली क्रॉस कर देंगे। क्रॉस करने के बाद यहाँ पे आपको इग्नू, जहाँ पे इग्नू के स्टडी सेंटर में आप जमा करेंगे वहाँ पे साइन करेंगे, सिग्नेचर वो अपने आप यहाँ पे सिग्नेचर कर देंगे, यहाँ डेट डालेंगे और स्टैंप लगवा लेना। और इस रिसिप्ट को आप अपने पास संभाल के रख लेना ताकि आपके फ्यूचर में अगर मार्क्स अपडेट ना हो तो आप इस रिसिप्ट को दे करके कहीं भी अप्रोच कर सके कि आपने असाइनमेंट इस डेट को जमा की थी लेकिन मार्क्स अभी तक अपडेट नहीं मिले हैं। ये आपको कहाँ से डाउनलोड करनी है, तो सबसे पहले तो इसको मैं, इस रिसिप्ट को मैं अपने टेलीग्राम चैनल में शेयर कर दे रहा हूं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहां से आप डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा इसके लिए अलग से लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपडेट करने की कोशिश करूंगा शाम तक जनरेट करके, ताकि आप लोग इसे डाउनलोड कर पाएं। अब बात आती है अगर आपको कोई भी रिसिप्ट नहीं मिल रही है तो आप क्या करें, तो आपको एक सिंपल प्लेन पेपर लेना है, उसमें ये सभी डिटेल्स लिख लेनी है, अपना enrolment number, name, program code, course code, study centre code, mobile number, email ID की खास जरूरत नहीं, लेकिन वो भी लिख लेना। उसके बाद आपको लिखना असाइनमेंट सबमिटेड और उसमें अपने कोड लिख लेना और डेट ऑफ सबमिशन, और इस वहां से उसी पेज पे आप साइन भी ले सकते हैं। तो ये सिंपल स्टेप मैंने आपको बता दिया है। तो डिटेल्स मैंने आपको दिखाई है, ये जरूर फॉलो करना, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट्स के साथ ऐसा होता है कि वो जब असाइनमेंट जमा कर देते हैं लेकिन मार्क्स नहीं चढ़ते और रिसिप्ट भी नहीं होती है तो उनकी कोई नहीं सुनता है। तो इस केस में रिसिप्ट आपकी बहुत मदद करेगी। तो जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।